mera bill mera adhikar yojana. और इस योजना में आप लोग भी भाग ले सकते हैं और कुछ इनाम के रूप में पा सकते हैं। और इसलिए इस तरह की योजनाओं के बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोगों को होनी चाहिए। और फिर अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सिविल सर्विस हो या फिर आपका स्टेट PCS हो, वनडे एग्जाम हो, तब आप लोग देखते हैं कि इस तरह की योजनाओं से क्वेश्चंस भी आपकी परीक्षाओं में हर साल पूछे जाते हैं। तो चलिए इसके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले तो आप लोगों को याद रखना है कि कब से शुरू करने की बात की जा रही है। 1 सितंबर 2023 से mera bill mera adhikar प्रोत्साहन योजना शुरू करने की घोषणा की गई है। 1 सितंबर 2023 भारत सरकार द्वारा राज्य के सहयोग से mera bill mera adhikar की शुरुआत की गई है। किसकी? भारत सरकार की द्वारा। किसके सहयोग से? राज्य के सहयोग से। इसका उद्देश्य क्या है? क्योंकि आप देखिए कोई योजना लाई जाती है तो उसका कोई उद्देश्य तो होता है। तो इसका उद्देश्य है कि ग्राहक द्वारा प्रत्येक दुकानदार से प्रत्येक खरीदी गई वस्तु के लिए बिल मांगने की संस्कृति को बढ़ावा देना है। आप लोगों ने देखा होगा, अभी आप लोग दुकान से कोई सामान खरीदने जाते हैं, कोई वस्तु खरीदने जाते हैं, उसका अगर बिल दुकानदार दे दे तो आप लोग चुपचाप लेके चले आते हैं। अगर बिल भी ना दिया जाए तब भी आप लोगों को कोई हैरानी नहीं होती है, कोई परेशानी नहीं होती है, आप लोग बिना बिल के भी वो वस्तु लेके आ जाते हैं। लेकिन अब कहा जा रहा है कि इस योजना में फायदा मिले लोगों को, इस उद्देश्य से कम से कम लोग बिल तो लें, हर वस्तु का बिल तो लेके आएं। और इस सांस्कृतिक बदलाव के लिए mera bill mera adhikar के नाम से एक चालान प्रोत्साहन योजना शुरू की जा रही है। योजना का प्राथमिक लक्ष्य आम जनता सांस्कृतिक और व्यवहारिक बदलाव लाना है, जिससे वो खरीदारी के समय बिल मांगा करें। और आप देखते हैं कि अगर दुकानदार बिल देते हैं तो उन्हें टैक्स भी देना पड़ता है, और अगर वो बिल नहीं देते हैं तो उनका टैक्स बच जाता है। योजना की विशेषता की बात करें तो यह योजना 1 सितंबर 2023 से लागू होगी, शुरू होगी। और शुरुआत में योजना को पायलट प्रोजेक्ट के रूप में असम, गुजरात, हरियाणा राज्यों और पुडुचेरी, दादर नगर हवेली तथा दमन और द्वीप में लॉन्च किया जाएगा। योजना के लिए पात्रता उल्लिखित क्षेत्रों में जीएसटी पंजीकृत आपूर्तिकर्ताओं द्वारा जारी किए गए सभी भी बी टू सी चालानों पर लागू होगी, होती है, जिसमें आप देखिए लकी ड्रा पर विचार के लिए न्यूनतम चालान मूल्य दो सौ रुपये रखा गया है। कितना? दो सौ रुपये। और जीएसटी की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि वस्तु एवं सेवा कर की बात हो रही है, एक अप्रत्यक्ष कर व्यवस्था है, 1 जुलाई 2017 में ये लागू हुई थी।
चालान iOS और एंड्रॉयड पर उपलब्ध mera bill mera adhikar मोबाइल एप्लीकेशन के साथ साथ वेब पोर्टल W E B dot mera bill dot G S T dot G O V dot in के माध्यम से भी जमा किया जा सकता है। आप इसमें यहाँ से भी भाग ले सकते हैं। सभी भारतीय निवासी भाग लेने की पात्र होंगे, चाहे उनका राज्य केंद्र शासित प्रदेश कोई भी हो। लकी ड्रा में प्रवेश के लिए व्यक्ति ऐप वेब पोर्टल के माध्यम से प्रति माह अधिकतम 25 चालान अपलोड कर सकते हैं। चालान जमा करने पर पुरस्कार ड्रा के लिए एक पाव, पावती संदर्भ संख्या उत्पन्न की जाएगी और पुरस्कारों के लिए रैंडम ड्रा मासिक और त्रिमासिक नियमित अंतराल पर होंगे। और मासिक ड्रा में रुपए के 800, आप देखते हैं कि कितने 800 पुरस्कार होंगे, जिसमें प्रत्येक 10,000 रुपए का और 10 लाख रुपए के 10 पुरस्कार इसमें शामिल होंगे। और अगले महीने की 5 तारीख तक अपलोड किए गए चालान मासिक ड्रा के लिए पात्र होंगे और त्रिमासिक ड्रा में पिछले 3 महीने में अपलोड किए गए चालान शामिल होंगे, तो ये भी याद रखिएगा। और चालान अपलोड के दौरान प्रतिभागियों को आपूर्तिकर्ता का जीएसटी, जीएसटी आईएन, चालान संख्या, चालान तिथि, चालान मूल्य और ग्राहक का राज्य केंद्र शासित प्रदेश प्रदान करना होगा। निष्क्रिय या नकली जीएस, जीएसटी आईएन वाले डुप्लीकेट अपलोड और चालान अस्वीकार कर दिए जाएंगे। और विजेताओं को पुरस्कार हस्तांतरण के लिए 30 दिनों के भीतर पैन नंबर, आधार कार्ड और Bank खाता विवरण जैसी अतिरिक्त जानकारी प्रदान करनी होगी। जो आप देखते हैं कि ये पुरस्कार जीत लेगा उनके लिए बात हो रही है। और यह पायलट योजना 12 महीने तक चलेगी। कब तक? 12 महीने तक। इनवॉइस डिस्काउंटिंग एक वित्तीय संस्था है जहां कोई व्यवसाय अपने आवेदनिक चालान को तत्काल रियायती भुगतान के लिए तीसरे पक्ष को बेचता है और ऐसे व्यवसायों को तेजी से धन तक पहुंचने में मदद मिलती है और नकदी प्रवाह में सुधार होता है। जब ग्राहक भुगतान करते हैं तो तीसरा पक्ष उस, उस उनसे पूरे, पूरी चालान राशि एकत्रित करता है और शुल्क काटता है और शेष राशि व्यवसाय को भेज देता है। ये बिल में आप छूट की बात हो रही है। तो ये कहानी है mera bill mera adhikar yojana की, और इसके बारे में इतनी जानकारी मुझे लगता है कि आपके पास होनी चाहिए।